फिलॉसफी यानी कि दर्शन शास्त्र के प्रोफेसर एक दिन कुछ चीजों को लेकर अपनी क्लास में आए। प्रोफेसर ने एक बड़ा सा कांच का जार लिया और उसे पत्थरों से भर दिया और सवाल किया कि क्या यह जार भर चुका है? सभी ने उत्तर दिया हाँ। उसके बाद उन्होंने थोड़े से कंकड़ लिए और उस जार में डाल दिए और फिर स्टूडेंट से सवाल पूछा कि क्या अब जार भर चुका है? सभी ने जवाब दिया हाँ, अब तो वाकई में भर चुका है। उसके बाद प्रोफेसर ने जार को थोड़ा सा हिलाया और रेत यानी कि बालू डाल दी। रेत ने बाकी की जितनी भी जगह बच गई थी उसे भर दिया। एक बार फिर प्रोफेसर ने स्टूडेंट से सवाल पूछा कि क्या अब जार भर चुका है? सभी ने जवाब दिया हाँ सर, इस बार तो जार वाकई में भर चुका है। तब प्रोफेसर ने अपने स्टूडेंट्स को समझाना शुरू किया कि मैं चाहता हूं कि आप सभी इस बात को समझें। ये कांच का जार आपकी जिंदगी को प्रस्तुत करता है जो एक ना एक दिन टूट जाएगा, लेकिन इससे पहले कि ये टूट जाए, अगर आप इसे सही तरीके से भरें तो हम अपनी जिंदगी को खुशियों के साथ जी सकते हैं। ये जो बड़े बड़े पत्थर हैं, ये आपकी जिंदगी की सबसे जरूरी चीजें हैं, जैसे आपका परिवार, आपके रिश्ते, आपकी सेहत। जो छोटे कंकड़ हैं ये भी जरूरी हैं, लेकिन पत्थरों से कम, जैसे आपकी जॉब, गाड़ी, घर या फिर नॉन लिविंग मटेरियल। और जो रेत है वो तो और भी छोटी छोटी चीजों को बताती हैं, जैसे आपके कपड़े, जूते, शो ऑफ करने वाली चीजें। अगर आप अपनी जिंदगी के जार को सिर्फ रेत से ही भर लेंगे तो जार में बाकी किसी भी चीज के लिए जगह बाकी नहीं रहेगी। अगर आप अपना सारा समय इन्हीं चीजों के पीछे भागने में लगा रहे हैं तो आप बहुत सी चीजें मिस कर रहे हैं, ऐसी चीजें जो लाइफ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसलिए उन बातों पर ध्यान दीजिए जो आपकी खुशी के लिए जरूरी हैं। हम आपके लिए प्रार्थना करते हैं कि आप बुद्धिमानी की चाल चलें ताकि आप अपनी जिंदगी में खुश रह सकें। क्या आप तैयार हैं?